अरे बहुत से व्यूअर हमसे पूछते हैं कि हमारे स्ट्रॉबेरी में फल नहीं बनते हैं, तो इसका क्या कारण है कि आपके स्ट्रॉबेरी में फल और फूल नहीं बन पा रहा है और किस तरीके से इसका सॉर्ट आउट करेंगे, आज का इस वीडियो में कंप्लीट आपके साथ discuss करूंगा। देख सकते हैं अभी हमारे प्लांट में स्ट्रॉबेरी आ चुका है। गिनती करेंगे तो एक दो तीन चार पाँच इधर से फ्लावर हो रहा है, इधर से भी हुआ है, यानी कि एक प्लांट के अंदर दस स्ट्रॉबेरी अभी लगा हुआ है। कुछ इस तरीके से दूसरे स्ट्रॉबेरी प्लांट में भी स्ट्रॉबेरी अभी आना स्टार्ट हो चुका है। साथ ही साथ इसमें फ्लावरिंग भी काफ़ी तेज हो रहा है, प्लांट भी काफ़ी हेल्थी लग रहा है। इसी तरीके से तीसरे पॉट में मैं आपको दिखाऊंगा तो देख सकते हैं यहाँ भी स्ट्रॉबेरी लग चुका है, काफ़ी अच्छे से ये भी ग्रो हो रहा है। तो ये कैसे पॉसिबल हो सका कि मेरा जो स्ट्रॉबेरी है वो अच्छे से फल फूल रहा है। इससे पहले जब मैं नर्सरी से लाया था स्ट्रॉबेरी का प्लांट, उस टाइम एक भी फ्लावरिंग नहीं हुआ था, लेकिन इसके बाद मैंने कौन-कौन सा स्टेप को फॉलो किया था ताकि फिर से हमारे घर पे जो है स्ट्रॉबेरी बिल्कुल अच्छे से ग्रो हो पा रहा है। तो आज का इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, क्योंकि एक छोटा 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 टिप्स मैं आपको दूंगा जिसको आप फॉलो करके अपने घर पे आसानी से स्ट्रॉबेरी को उगा सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा फूल और फल पा सकते हैं। सबसे पहला स्टेप आपको ये करना है कि इसकी जो सॉइल है उसको डायरेक्ट इस तरीके से नहीं रखना है, जो कि सॉइल नीचे दिख रहा है उसके ऊपर इस तरीके से पुआल की छोटे-छोटे टुकड़े काट करके इस तरीके से दे देना है। यदि आप डायरेक्ट इसको सॉइल के कांटेक्ट पर रखेंगे तो इसके लीफ जो है डायरेक्ट सट करके वो गल करके ख़राब हो जाते हैं कुछ इस तरीके से। तो सबसे पहले आपको काम ये करना है कि आपकी जो सॉइल हो उसको कम्प्लीटली इस तरीके से ढक देना है पुआल से या फिर किसी तरीके का लीफ से, यानी कि आप अपने गार्डन में जो भी प्लांट लगाएं उसके लीफ से भी आप इसको ढक सकते हैं। यानी कि वो लीफ को डायरेक्ट सॉइल के कांटेक्ट में नहीं पहुंचना है। यदि पहुंचेंगे तो वो बिल्कुल आपके प्लांट जो है धीरे-धीरे गलना स्टार्ट हो जाएंगे उसके लीफ। दूसरा स्टेप मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप फ्लावरिंग ज़्यादा पाएंगे और इसका कौन सा फर्टिलाइज़र डालना है। तो देखिए स्ट्रॉबेरी जो होता है वो 10 डिग्री से 25 डिग्री के टेम्परेचर में बहुत अच्छा ग्रो करता है, यानी कि ठंडी के सीजन पे स्ट्रॉबेरी का टेम्परेचर जो है वो काफ़ी सूटेबल होता है। आप इस सीजन आराम से अपने घर पे स्ट्रॉबेरी उगा सकते हैं। इसके लिए मैं बताऊंगा सिर्फ एक छोटा सा फर्टिलाइज़र, जो कि अदर यूट्यूबर बताते हैं कि ये फर्टिलाइज़र डालना होगा वो डालना होगा, जी बिल्कुल भी नहीं। एक छोटा सा स्टेप आपको करना है कि एक ही फर्टिलाइज़र जो मैं हर प्लांट में डालने को लिए बताता हूँ, और वो बताता हूँ लिक्विड सीवेड एक्सट्रैक्ट, यानी कि लिक्विड फर्टिलाइज़र का आपको यूज करना है। ऐसे नहीं कि आप अपने स्ट्रॉबेरी प्लांट के लिए अलग फर्टिलाइज़र यूज करेंगे, दूसरे प्लांट के लिए अलग फर्टिलाइज़र करेंगे, ऐसे आपकी जो टेरिस गार्डन का जो खर्च है वो ज़्यादा चले जाएगा। इसलिए मैं रिकमेंड करता हूँ एक ही फर्टिलाइज़र हर प्लांट में डालिए और इसका रिजल्ट जो होता है liquid fertiliser, seaweed liquid fertiliser का, इसका रिजल्ट बहुत अच्छा होता है। यदि आप इसको परचेस करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, आप वहां से परचेस कर सकते हैं। हम लोग बात कर लेते हैं कि इसमें वाटरिंग कैसे करना है। तो स्ट्रॉबेरी को वाटर बहुत पसंद है, तो आपको इसको जो है क्या करना है कि हर पर डे पे आपको वाटरिंग करना है। जैसे कि आज वाटरिंग आप इसको किए, कल भी आप इसको वाटरिंग करेंगे। वाटरिंग यदि आप इसको कंटिन्यू करेंगे तो ये आपके जो प्लांट है वो मरेंगे नहीं, बिल्कुल हेल्थी से ग्रो करेंगे। स्ट्रॉबेरी के लिए वाटर बहुत ही अच्छा होता है और जिस तरीके से आप उसको वाटरिंग पर डे करेंगे तो आपके प्लांट जो हरे भरे रहेंगे और ज़्यादा हाइट तक गेन करेंगे। अब तीसरा चीज़ मैं आपको बताऊंगा कि यदि आपके प्लांट के लीफ किस कुछ इस तरीके से मर रहे हैं या फिर पीले पड़ रहे हैं तो उसके लिए क्या सॉल्यूशन है, क्या यूज करना चाहिए और इसका जो यूज है उसका इफेक्ट और भी पड़ेगा आपके स्ट्रॉबेरी पे आपके स्ट्रॉबेरी जो है धीरे धीरे पकना जल्दी स्टार्ट हो जाएगा। यानी कि इप्सम सॉल्ट के बारे में मैं बात कर रहा हूँ। यदि आप इप्सम सॉल्ट का यूज करेंगे स्प्रे के तौर पे, यानी कि इसकी एक चम्मच जो है एक लीटर पानी पे मिला करके अच्छे से अपने प्लांट के लीफ पे स्प्रे करेंगे तो इसका दो रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। पहला रिजल्ट कि आपके लीफ जो पत्ते जो पीले पड़ रहे हैं उससे भी आप छुटकारा पा सकते हैं, साथ ही साथ आपकी जो स्ट्रॉबेरी हो वो जल्दी पक जाएगा। तो इन दो फर्टिलाइज़र यानी कि लिक्विड फर्टिलाइज़र और, और जो है इप्सम सॉल्ट की मदद से आप अपने स्ट्रॉबेरी पे ज़्यादा से ज़्यादा फल और फूल पाएंगे। बस एक छोटा सा टिप्स था ताकि आप लोग जान सके और अपने घर पे स्ट्रॉबेरी बिल्कुल अच्छे से उगा सके। आशा करते हैं कि आपको अगर ये वीडियो पसंद आया होगा तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। अगर इस टाइप का गार्डन से रिलेटेड वीडियो देखना पसंद करते हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर हमारे ये वीडियो आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को जरूर फॉलो कीजिएगा। Thank you for watching this video.